नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग चर्चा करेंगे small cap shares for long term, for short term and for multi bagger stocks which can produce और कौन दे सकता है best five small cap stocks के बारे में। तो दोस्तों अगर हम लोग चर्चा शुरू करें और कैसे कैपिटल को अपने इंक्रीज करना है उस पर डिस्कस करें, तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि कंप्लीट वीडियो देखिएगा। जब आप कंप्लीट वीडियो देखते हैं तो हम लोग अलग अलग चार्ट के माध्यम से, साथ ही दोस्तों अलग अलग पिक्चर्स के माध्यम से आपको डिपिक्ट करेंगे, आपको बताएंगे कि क्या रीजन है इन स्मॉल कैप्स को चूज करने के लिए। तो चलिए दोस्तों चर्चा की शुरुआत करें। इससे पहले दोस्तों अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो हमारे telegram channel से जरूर जुड़िए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, the trading bulls नाम से। और दोस्तों किसी को भी Demat Account ओपन करना है तो आप स्टॉक लिंक पर भी क्लिक कर सकता है। चलिए दोस्तों चर्चा को शुरू करें। सबसे पहले दोस्तों चर्चा की शुरुआत में डिस्क्लेमर को ध्यान से पढ़ा करें। We are not SEBI registered financial advisor. All the information provided in the videos for educational purpose only. तो अगर आपको दोस्तों ट्रेड लेना है तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेने के बाद ही इन्वेस्टमेंट किया करें। चलिए दोस्तों चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम लोग चलते हैं कि best five small cap stocks कौन से हैं। तो उसमें सबसे पहले हमने चूज किया ग्रैनुअल्स इंडिया को, दूसरा INFIBEAM Avenue को, तीसरा WELSPUN इंडिया, चौथा इरकॉन इंटरनेशनल और पांचवा हिमाद्री स्पेशलिटी केमिकल। दोस्तों ग्रैनुअल्स इंडिया फार्मा सेक्टर से बिलोंग करता है, INFIBEAM Avenue I T sector का है, WELSPUN India textile industries का शेयर है और इरकॉन इंटरनेशनल आपका रेलवे से है और हिमाद्री स्पेशलिटी केमिकल आपका केमिकल इंडस्ट्रीज से है। तो फाइव डिफरेंट सेक्टर्स के स्टॉक चूज किए हैं स्मॉल कैप स्टॉक्स में, जो कि आपको रिटर्न बना के दे सकते हैं। चलिए दोस्तों एक एक करके हम लोग इनकी एनालिसिस करते हैं। सबसे पहले दोस्तों ग्रैनुअल्स इंडिया की share analysis करी जाए। ग्रैनुअल्स इंडिया में अगर आप यहाँ पे की फैक्टर देखें तो मार्केट कैप जो है आठ हज़ार चार सौ चौंतीस करोड़ के आसपास है और डेथ ओनली आठ सौ बयानबे करोड़ की है। तो लगभग लगभग दस से बारह परसेंट का डेथ है। तो डेथ रेशियो काफ़ी अच्छा है इस कंपनी में। साथ ही दोस्तों लिक्विडिटी हाई है, प्रमोटर ओनरशिप भी बयालीस परसेंट की है और बावन वीक रेंज जो है दो सौ पाँच से चार सौ अड़तीस के करीब है और करंटली जो तीन सौ तीन सौ चालीस के रेंज में है, यहाँ पे प्राइस तीन सौ चालीस के राउंड है। तो वहाँ से देखें तो अभी भी इसमें अपसाइड पोटेंशियल काफ़ी है और थ्री फोर्टी से ये दोस्तों साढ़े चार सौ से पाँच सौ के भी रेंज में जा सकता है। तो ये शेयर डाउनसाइड रिस्क भी कम है। एबिटा और नेट प्रॉफिट भी काफ़ी अच्छा रहा है। टेन इयर्स एग्रीगेट अगर देखें तो इलेवन टू एट करोड़ के आसपास आपका प्रॉफिट नज़र आता है और एबिटा मार्जिन भी अच्छा है। साथ ही दोस्तों की रेशियोज देखिए तो रिटर्न ऑन इक्विटी लगातार इंक्रीज कर रहा है। आप मार्च सत्रह देखिए, अट्ठारह देखिए, उन्नीस देखिए, बीस देखिए, इक्कीस देखिए, तो रेवेन्यू इंक्रीज कर रहे हैं। साथ ही रिटर्न ऑन इक्विटी भी देखिए तो इंक्रीज कर रहा है और cash flow from the operations increase कर रहे हैं और अर्निंग पर शेयर भी इंक्रीज हो रहा है। तो कहीं ना कहीं सारे पैरामीटर पे ये एक बढ़िया कंपनी निकल के आती है। और जिस तरह से ग्रैनुअल्स इंडिया पैरासीटामोल मैन्युफैक्चरर में सबसे अच्छी है, तो आगे चल के कोविड की वजह से इनको एक बढ़िया अपॉर्चुनिटी भी मिली है जो आगे जाके कंपनी और भी अच्छा परफॉर्म कर सकती। लगातार वैसे भी अच्छा परफॉर्म कर रही है और कोविड की वजह से इनकी अर्निंग्स में और भी जंप देखने को मिलेगा। तो ये एक बढ़िया शेयर हो सकता है स्मॉल कैप स्टॉक्स में, जो कि हमारे कैपिटल को fifty percent to hundred percent double कर सकता है। इसके अलावा एच एस सी एल का share analysis देखिए, Himadri Speciality केमिकल्स दो हज़ार तीन सौ सोलह करोड़ की मार्केट कैप है, डेथ रेशियो पाँच सौ चार का है, तो लगभग लगभग डेथ कह सकते हैं यहाँ पे कि करीब बीस परसेंट के आसपास का डेथ है और बीस से पच्चीस परसेंट का आसपास डेथ है। और जो रेंज है थर्टी सेवन रुपीज़ पचास पैसे लोअर साइड और high side sixty four rupees. Currently अगर आप देखें तो फिफ्टी फिफ्टी टू रुपीज़ के आसपास स्टॉक है। तो वहाँ से अगर आप देखें तो नेट प्रॉफिट भी लगातार नौ सौ अड़तालीस करोड़ के आसपास। आप देखिए दोस्तों मार्केट कैप तेईस सौ सोलह करोड़ और प्रॉफिट नौ सौ अड़तालीस करोड़ के आसपास है। एबिटा मार्जिन भी काफ़ी अच्छा है। तो कहीं ना कहीं कंपनी लगातार अच्छे रिजल्ट दे रही है, बट इसका अभी कन्वर्जन share price में नहीं देखने को मिल रहा है। तो रेवेन्यू देखिए तो रेवेन्यू ऑपरेशन में एक कंसिस्टेंट बने हुए हैं, सत्रह अट्ठारह उन्नीस में इंक्रीज कर रहे थे, वहीं बीस और इक्कीस में माइनर सा डिक्रीज देखने को मिला था due to Covid impact and other. और साथ ही दोस्तों रिटर्न ऑन इक्विटी इक्कीस में थोड़ा सा कम हुआ है, लेकिन दोस्तों अगर हम यहाँ पे कैश फ्लोज देखें तो कैश फ्लोज अभी भी ठीक ठाक बने हुए हैं। तो शेयर्स लगातार अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। अर्निंग पर शेयर्स तो डाउन साइड रिस्क इस शेयर में भी काफ़ी कम है। अगर बावन वीक लो देखें तो थर्टी सेवन रुपीज़ पचास पैसे का मात्र है और ऊपर की तरफ कभी ये शेयर दोस्तों सौ रुपये के आसपास, सौ डेढ़ सौ के आसपास चलता था, तो वहाँ को ये टच कर सकता है Himadri speciality chemicals. H M D C largest manufacturer है, तो एक अच्छा निकल के आ सकता है। आगे दोस्तों चल रहे हैं इरकॉन की स्टॉक एनालिसिस की तरफ। अब दोस्तों देखिए इरकॉन गवर्नमेंट शेयर है, ये रेलवे का शेयर है। इसकी market cap four four five eight crore के आसपास है, total debt two four six one crore के आसपास है। लेकिन दोस्तों चूंकि गवर्नमेंट कंपनी है इसलिए कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई इंसॉल्वेंसी का खतरा नहीं है, गवर्नमेंट है, इसमें डेथ ऑटोमेटिक रिड्यूस कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए तो इसका जो रेंज रहा thirty six rupees thirty eight पैसे लो साइड और high side fifty four rupees, currently forty seven rupees के आसपास है। लगातार नेट प्रॉफिट देखिए तो इनकी जो मार्केट कैप है उससे ज़्यादा तो इनका नेट प्रॉफिट हो रहा है, जो एग्रीगेट है, एवरेज है दस इयर्स का, वो काफ़ी अच्छा है। एबिटा मार्जिन भी अच्छा है, सी एफ ओ भी अच्छा है। तो कहीं ना कहीं आप देखिए तो लगातार रेवेन्यू इनके जंप हो रहे हैं, ये एक अच्छी चीज़ है। अर्निंग पर शेयर में भी उछाल है, रिटर्न ऑन इक्विटी फ्लैट सी बनी हुई है, क्योंकि दोस्तों इसमें डिविडेंड इन ये काफ़ी अच्छा देते हैं, लगभग सात से आठ परसेंट दस परसेंट का डिविडेंड हर साल आपको इस शेयर में मिल जाता है। इसलिए जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो लगभग लगभग फ्लैट सी रहती है, लेकिन अगर डिविडेंड कंसीडर कर लें तो वो उसमें जंप आपको देखने को मिल सकता है। Cash flows of from the operations इधर बीच में डिक्रीज कर गए थे, लेकिन अब थोड़े से इंक्रीज कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हर एक यहाँ पे देखें तो revenue point of view, return on equity और डिविडेंड यील्ड की अगर बात करें तो ये एक शेयर अच्छा हो सकता है। तो डेफिनेटली ये एक अच्छा बेट हो सकता है स्मॉल कैप में, जो कि आगे जाके बढ़िया रिटर्न दे सकता है हमारे प्राइस को सत्तर से अस्सी रुपए तक, यानी डबल भी कर सकता है ये शेयर। आगे चलते हैं दोस्तों, INFIBEAM Avenue पे चलते हैं। INFIBEAM Avenue का स्टॉक एनालिसिस देखिए, मार्केट कैप छह हज़ार सात सौ अड़तालीस करोड़ का है, रेवेन्यू छह सौ पचासी करोड़ का, आ, का है और डेथ रेशियो देखिए तो बहुत कम डेथ है इस कंपनी पे, छब्बीस करोड़ का मात्र डेथ है, तो डेथ फ्री कह सकते हैं कंपनी है ये लगभग। और नेट प्रॉफिट भी दो सौ पच्चीस करोड़ और एबिटा भी अच्छा है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे देखिए तो रेवेन्यू जंप हो रहा था सत्रह अट्ठारह उन्नीस में, लेकिन बीस इक्कीस में कंसिस्टेंट है और अब फिर से रेवेन्यू में उछाल देखने को मिल रहा है। इनका जो सीसी एवेन्यू गेटवे है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और सीसी एवेन्यू गेटवे से इनकी अच्छी इनकम होती है। इसके अलावा अर्निंग पर शेयर देखिए तो सत्रह अठारह उन्नीस में इंक्रीज कर रहा था, बीस इक्कीस में थोड़ा सा डिक्रीज हुआ है, लेकिन रिटर्न ऑन इक्विटी लगातार डिक्रीज होती जा रही है क्योंकि इस शेयर ने अभी उतना परफॉर्म नहीं किया। लेकिन पिछले जिस तरह से डेवलपमेंट हुए हैं पिछले कुछ दिनों में और कैश फ्लोज देखिए ऑपरेशन में जंप किया है, तो इनमें आगे चल के फ्यूचर एक नज़र आता है। और ये शेयर भी लगभग पचास बावन रुपए पे है, यह आगे चल के दोस्तों सत्तर अस्सी रुपए तक जा सकता है ये शेयर।
अब आगे चलते दोस्तों WELSPUN India की share analysis. दस हज़ार करोड़ की मार्केट कैप है, उसके मुकाबले डेथ रेशियो जो है चौंतीस सौ करोड़ के आसपास है, तो रेशियो ठीक ठाक है, करीब पच्चीस तीस परसेंट का डेथ है। और यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखिए तो इकतीस सौ करोड़ का हर साल ये प्रॉफिट जनरेट करते हैं और एबिटा भी अच्छा है। तो कहीं ना कहीं अगर आप रेवेन्यू फ्रॉम the operation करें तो लगातार अप हो रहे हैं, वहीं पे अर्निंग पर शेयर भी लगातार अप हो रहे हैं, रिटर्न ऑन इक्विटी भी अप है और cash flows from the operations that is going to थोड़ा सा डिक्रीज हुआ है। लेकिन दोस्तों जिस तरह से कंपनी परफॉर्म कर रही है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री जिस तरह से वर्कआउट कर रही है और लॉकडाउन ओपन होते ही ये एक थीम बहुत अच्छी वर्कआउट करेगी, तो आगे चल के इस शेयर में और भी अच्छे रिटर्न बनने के चांस है। हालांकि इस कंपनी ने ऑलरेडी डबल ट्रिपल रिटर्न दे चुके हैं, तो चालीस रुपये तीस चालीस रुपये से चल के सौ रुपये के आसपास स्टॉक पहुंच चुका है। तो अच्छे रिटर्न्स अभी तक दिए हैं, आगे भी ये कंटिन्यू करेंगे। तो आगे चलते हैं दोस्तों, अब इनकी कंपैरेटिव एनालिसिस देखिए दोस्तों। WELSPUN India यहाँ पे आप देख रहे हैं, आ, ब्लू कलर से ये वाला ग्राफ है WELSPUN India का। ग्रैनुअल्स इंडिया का आप देखें, ग्रैनुअल्स इंडिया का ग्रे वाला ग्राफ है, ये यहाँ पे है। इरकॉन इंटरनेशनल का ब्लैक वाला यहाँ पे ग्राफ है, ये वाला। और Himadri Speciality केमिकल का ग्रे वाला है। INFIBEAM Avenue का ऑरेंज का है और साथ में जो डार्क ब्लू दिख रहा है ये वाली लाइन, ये स्मॉल कैप की लाइन इंडेक्स है। तो अगर आप देखिए तो सबसे बढ़िया जो परफॉर्मेंस दिया है इस वो WELSPUN India ने दिया है, अगर हम पूरे स्मॉल कैप सेक्टर पे नज़र रखते हैं तो। लेकिन अगर सबसे कम जो परफॉर्म किया है वो इरकॉन इंटरनेशनल ने परफॉर्म किया है और साथ में दोस्तों Himadri Speciality ने। लेकिन इरकॉन की परफॉर्मेंस को इस तरह से नहीं देखना चाहिए, इसको अगर हम देखें कि इसने डिविडेंड यील्ड भी देते हैं तो ये एक परफॉर्मेंस और इम्प्रूव नज़र आती है। तो ये एक कंपैरेटिव एनालिसिस है चारों पांचों शेयर्स की। तो ग्रैनुअल्स इंडिया इसमें एक बेस्ट पिक हो सकता है, सारे ही सारे बेस्ट पिक हैं चारों पांचों शेयर, तो इनकी परफॉर्मेंस यहाँ पे नज़र आती है। अब हम लोग दोस्तों चार्ट चेक करते हैं, शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों टर्म के लिए चार्ट चेक। तो चलिए दोस्तों लाइव एनालिसिस पे चलते हैं, चार्ट चेक करके दिखाते हैं आपको कि किसका क्या चार्ट चेक है। सबसे पहले दोस्तों WELSPUN India एक सौ दो रुपये के आसपास, इकतीस रुपये से दोस्तों चला था, ट्रिपल से ज़्यादा का रिटर्न दे चुका है। अब इसका चार्ट देखिए, लॉन्गर टर्म सबसे पहले चार्ट देखिए, लगातार देखिए तो अपसाइड रिटर्न बनते जा रहे हैं, बनते ही जा रहे हैं। और यहाँ पे दोस्तों देखिए तो छियासी रुपीस से ये अपसाइड बना है। तो अगर आपका लॉन्ग टर्म नज़रिया है तो सतहत्तर के स्टॉप लॉस के साथ ऊपर के लेवल और भी चलते जाएंगे। और दोस्तों एक अच्छी चीज़ इसमें यह है कि ये लगभग अनचार्टेड ट्रेजेक्ट्री में पहुंचने ही वाला है। जैसे ही एक सौ नौ एक सौ दस रुपये के आसपास पहुंचेगा ये अनचार्टेड ट्रेजेक्ट्री में पहुंचता है। और जैसे ही दोस्तों अनचार्टेड ट्रेजेक्ट्री में कोई भी ग्राफ पहुंचता है तो उसमें बीस से पंद्रह से बीस परसेंट का जंप और देखने को मिलता है। यानी ये शेयर एकाध साल में एक सौ चालीस रुपये के आसपास हो सकता है। वन ईयर्स के अगर पर्सपेक्टिव में देखें तो एक सौ चालीस रुपये के आसपास हो सकता है। बट दोस्तों आपको स्टॉप लॉस जो लगाना होगा वो सेवेंटी सेवन रुपीज़ के लगाने होंगे। वहीं पे दोस्तों अगर शॉर्ट टर्म में देखें तो शॉर्ट टर्म में आपको एटी फाइव रुपीज़ का स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा और ऊपर के लेवल एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस के टारगेट नज़र आ सकते हैं इस शेयर में। वहीं पे दोस्तों INFIBEAM AVENUE का देखिए पचास रुपये का प्राइस है, फिफ्टी टू वीक हाई अट्ठावन रुपीज़ है और fifty two week low twenty eight rupees है। ये शेयर भी काफ़ी अच्छा चला है, डबल करके रिटर्न दे चुका है। तो अभी दोस्तों पाँच साल का अगर हम चार्ट चेक करें तो पाँच साल में कभी ये शेयर दोस्तों सौ एक सौ बीस रुपये पे होता था। तो अगर हमको लॉन्ग टर्म का नज़रिया रखना है तो लगभग लगभग आपको थर्टी थ्री रुपीज़ का एक स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा और ऊपर के लेवल अस्सी से नब्बे रुपये के लेवल बहुत जल्दी देखने को मिल सकते हैं। इवन एक सौ बीस से एक सौ तीस के नज़रिए देखने को मिल सकते हैं एक साल के अंदर। वहीं पे दोस्तों अगर शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव में है तो आपको बहुत ही छोटा सा स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा शॉर्ट टर्म के लिए। वो है दोस्तों यहाँ पे फोर्टी सेवन रुपीज़ का एक स्टॉप लॉस शॉर्ट टर्म में नज़र आता है और ऊपर के लेवल fifty five to fifty six rupees देखने को मिल सकते हैं। अब आगे चलते दोस्तों HIMADRI SPECIALITY की तरफ। पचपन रुपए का प्राइस है, सिक्सटी थ्री रुपीज़ के आसपास fifty two week high, fifty two week low thirty seven rupees fifty पैसे। अब इसका दोस्तों चार्ट चेक करते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। तो लॉन्ग टर्म के लिए दोस्तों आपका इसका जो मेजर रेजिस्टेंस है वो चालीस रुपये के आसपास है। आपको थर्टी थर्टी फाइव रुपीज़ का स्टॉप लॉस लगाइए और ऊपर के लेवल हम लोग सौ रुपये तक के इसमें टारगेट देख सकते हैं। यानी ये शेयर भी डबल हो सकता है थर्टी फाइव रुपीज़ के स्टॉप लॉस के साथ। लेकिन दोस्तों अगर शॉर्टर टर्म में देख रहे हैं तो इस शेयर में एक जो बाइंग लेवल होता है वो लगभग forty eight forty nine rupees के आसपास बाई करना चाहिए और forty two forty three rupees के आसपास एक मेजर रेजिस्टेंस है यहाँ कहीं, तो वहाँ पे आपको स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा। तो फोर्टी टू रुपीज़ के स्टॉप लॉस के साथ ऊपर की तरफ सिक्सटी रुपीज़, लेकिन बाइंग लेवल दोस्तों फोर्टी सेवन से फोर्टी एट के रेंज में रखना पड़ेगा। अब दोस्तों आगे चल रहे हैं इरकॉन इंटरनेशनल की तरफ। इरकॉन का देखिए शेयर दोस्तों fifty two week high fifty four rupees, fifty two week low thirty six rupees. और अगर हम देखें दोस्तों लॉन्गर रन में तो ये शेयर आगे चल के साठ रुपये के लेवल भी जा सकता है, बहुत कम फ्लैक्चुएटिंग शेयर होता है, और नीचे के लेवल चालीस रुपये। तो यहाँ पे डिविडेंड यील्ड भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है दोस्तों। दस परसेंट के आसपास हर बार डिविडेंड यील्ड देते हैं और दस परसेंट आप दस से बीस परसेंट आपको इक्विटी में रिटर्न भी मिल सकता है। तो बीस परसेंट का अगर इक्विटी रिटर्न ले ले तो टोटल तीस परसेंट का प्रॉफिट एक साल में बन सकता है। वहीं पे दोस्तों शॉर्टर टर्म में देखें तो शॉर्टर टर्म में दोस्तों ये शेयर ये क्योंकि डिवाइड हुआ था ये शेयर, तो इस वजह से आपको दिख रहा है यहाँ पे बोनस की वजह से डिवाइड हुआ। तो फोर्टी फाइव रुपीज़ के स्टॉप लॉस लगाइए और ऊपर के level fifty fifty one rupees पे बुक कर सकते हैं प्रॉफिट। आगे दोस्तों चल रहे हैं ग्रैनुअल्स इंडिया की तरफ। ग्रैनुअल्स इंडिया में फोर थर्टी सेवन के फिफ्टी टू वीक हाई और दो सौ चार का फिफ्टी टू वीक लो। इसका जो यहाँ पे अगर हम लॉन्गर पर्सपेक्टिव में देखें तो लगातार अप हाइज बनाता जा रहा है और नीचे के साइड आपको दोस्तों जो स्टॉप लॉस लगाना है वो लगभग दो सौ सत्तर के लिए लगाना है और ऊपर के लेवल पाँच सौ तक के टारगेट निकाल सकते हैं जब ये चार सौ चालीस को ब्रीच करेगा। वहीं पे दोस्तों शॉर्ट टर्म की अगर हम बात करें तो शॉर्ट टर्म का इसका मेजर रेजिस्टेंस लगभग दो सौ पंचानवे के आसपास है, दो सौ पचानवे के आसपास। तो दो सौ पचानवे के स्टॉप लॉस के साथ तीन सौ अस्सी तक के टारगेट आ सकते हैं। तो ये थी दोस्तों सभी पांचों शेयरों की एनालिसिस। उम्मीद है आपको पसंद आई है। तो हमारे टेलीग्राम, ट्विटर और फेसबुक से जरूर फॉलो करिए, जुड़िए। Thank you दोस्तों।